दमस्कार दोस्तों देशा की बहुगोणी हल्दी के बारे में आपको पता है कि हमने उसे प्रेजेंटेबल बनाने की कोशिश की है हम चाहते हैं कि हल्दी का सबसे पुरातन समय में या हमारी दादी नानी द्वारा एक बहुत अच्छा तरीका था जब हम सबजी बनाते हैं तो हल्दी को हमेशाद तेल या घी में मिलाकर बनाया जाता है जब पश्चन के देशों में हल्दी को खाना बनने के बाद ऐसे कलरिंग एजेंट ऐसे कलर के रूप में उप्योग किया जाता है जब हमें ये बात पता चली कि हम एशियन और जो वेस्टन कंट्रीज है इनमें हल्दी हमारे शरीर में हम जब डेली उप्योग कर रहे हैं खाने में हमारा एक महत्पूर घटक हो है तो फिर हम इसको कैसे कितने मात्रा में हमारे शरीर में पहुंच पा रहा है या उसके जो हमारे प्राचीन विश्यमुनियोदारा बताए गए हैं वो है भी या नहीं है यह एक रिसर्च का विशर्च था और मैंने इसको थोड़ा सा एक्स्प्लोर करने की कोशिश की है हल्दी एक तरह से बहुत ही उन्दा एंटीबायोटिक्स हैं एंटी इंफ्लामेट्री ड्रग हैं और मैं कहता हूं यह एक एंटी कैंसर एजेंट के रूप में भी प्रियोग की जा रही है परंतु हल्दी के साथ सबस्या यह है कि यह इसका जो महत्मून घटक है जिसको हम करुकुमिन के नाम से जानते हैं यहां पानी में घुलंशील नहीं है यह फैट सॉलुवल है ऑ जाता है पानी में इसका उतला अधिक एफेक्ट नहीं मिल पाता क्यांकि इसकी घुलंशंता उसकी है नहीं उसमें तो मैंने कोशिश की कि अगर हम इसको एक लिपिड विसाइकल सिस्टम में लिपिड कैरियर में ही इंकार्पूरेट करके अगर शरीर तक पहुचा आए तो जो नहीं है को घटक या एक चाइनीज ड्रक होती है जिसको हम आटी मैसलिन बोलते हैं उसको मिलाकर यह हल्दी के बहुत सारे कॉमिनेशन्स अभी मार्केट में हैं हल्दी कई रूप में शरीर को मिलने के लिए प्रयोग की जा रही है कॉस्मेटिक्स में हल्दी का उप्यो भारती और पश्चनी दोनों देशों में हल्दी का हम जादा से जादा उपयोग अपने शरीर की पृतिरक्षा को बढ़ाने के लिए कर पाएं यह एक विशय था और इसको हमने अपनी रिसर्च में शम्मलित किया जिसमें कि हमने हल्दी के करकुमिन के लाइपसों बना कर उस इसे छोटे अनिमल्स जिसको हम माइस चुहे बोलते हैं पर प्योग किया और देखा कि खास बात यह थी कि हल्दी पहले तो शरीर तक पहुंच नहीं रही थी जहां नुक्सान नाई कोशिकाय कैंसर की थे वहां तक हल्दी का पहुचना संदब नहीं हो पा रहाता फिर जब हमने इसके लाइपोसम बनाए तो लाइपोसम के साथ दूसी समझ से इस्टेबलेटी कि थी लाइपोसम को बनाना और इसके बाद उनको इस्टेबल रूप में उन कोशिकायों तक पहुचाना जहां वो कैंसर के विरोध में लड़ सके यह एक छोटा सा रिसर्स था जिसे हम हमें पेटेंट के लिए अप्लाई किया है और हम चाहते हैं कि अगर उतने रूप में हल्दी व्यक्ति तक समाज तक पहुच ना पाए तब भी हम अपने धैनिक जीवन में जो हमारी घर में उप्योग होने वाली हल्दी है उसका उस कई के रूप में जो हमारी दादी नानी पहुचे और सबसे अच्छा तरीका दूद में ले लेते हैं उसके भी बहुत सारे फायदे हैं पहले बहुत सारे फायदे के बारे में बताया गया है बैग्यानिक तत्यों पर ना जाकर आपको द्रेनिक जीवन में जैसे कि हम तुल्सी अधरक की चाय पीते हैं इस तरह से अगर हल्दी को भी प्रियोग में लाना शुरू कर दे तो बहुत ही अच्छा होगा छोटे बच्चों को केंडी के रूप में आजकर हल्दी की केंडी बना के अगर उपलब्ध हो तब हमारी इस रिसर्च की सार्थक्ता कायम हो पाएगी हल्यवाद